louis करने बारे में लेख मसीन के इंपोर्टेंट देखने वालेững स्बलें करेंगे कौन कुछ मी देखने वाले हुए किस पार्ट के अबियो किस ऑपरेशन के लिए किया जाता है और यह जाने Kate depth of cut कैसी दिया जाता है और हमारा feed कैसी दिया जाता है तो यह हमारा पहला operation है वह हमारा facing operation तो इसको पहले हम समझ लेते हैं उसके बाद आपको यहें करते हुए दिखाए जाएगा सबसे पहले आप जानते हैं यहाँ पर हमने चक है चक में हमने अपनी जाप को बाद रखा है जाप cylindrical है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा work piece आप लिखा है और इसमें हमने पहले tool post में अपना tool बाद दिया है facing tool अब देखिए इस facing करते समय आपको ध्यान देना होगा कि depth cut कैसे देना है और हमारी feet कैसे देना है तो feet के लिए आप देखिए प्रियोग करेंगे तो cross side हमारा इस परकार से है इधर से यह हमारा cross में है और यह हमारे लागनी टूलन फीड है तो लागनी टूलन फीड याने कि जो कि दी जाती हमारी carry से और carry से feet देने के लिए हम इसमें carry का अस्तमाल किया था डेप्टॉप कट के लिए ठीक है चलिए start देखिए कैसे हमारा वर्पीज जो है घूमने चालू हो गया है अब facing कैसे है देखिए आपने देखिए मैंने वैसे आपको बताया था कि cross slide है उसके माद्यम से हम जो feet देते हैं अब हमारा next अब हमारा next operation है cylindrical turning जिसमें आप देख सकते हैं हमने tool को बांद दिया है यह हमारा वर्पीज है इसमें हम क्या करते हैं पहले उसको समझ लेते हैं उसके बाद हम आपको करते हुए दिखाएंगे ठीकि turning में क्या होता है किसी भी job का ब्यास को हम कम करते हैं यानि जिस जॉब है उसके ब्यास को कम किया जाता है turning में इसके लिए हम जो feet देते हैं वो कैसे देते हैं तो feet देने के लिए हम cross light का प्रयोग करते हैं तो feet देने के लिए हम इसमें cross light का प्रयोग करते हैं इस तरह से और डैप टॉप कट के लिए हम केर इसका प्रोग करते हैं तो चलिए स्टार्ट देखते हैं उसको कैसे यह कर रहा है ठीक है तो देखी कैसे उसमें हमारा जो इसलेंडिकल टर्निंग है वो होगी देखी जैसे मैंने बताए आपको फीड जो है ऐसे दी जाएगी जो कि क्रोस लेट से दी जाती है और डैप टॉप कट जो है हमारा केर इसे दी जाएगा ऐसे ये जो हमारा ओप्रेशन है वह है डैफलिंग ऑप्रेशन है जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर हमने नर्लिंग टूल को बांग रखा है यह जो पक्रीहा यह नर्लिंग की टायप तीर में इक निरलिंग की टाइप होती है उसके धरले के लिए हमें इसमें डायमंड नर्लिंग जान लीजी जूए इक नर्लिंग जो छीर वो doubling लिए होती है नाक के इसमें मैटल को़ रिमूब Nहीं होता है कि और इसमें जो रोड का ब्यास होताएं भीमारा बढ़्ड जाता है ना की कम होता है। और उर्लीनिग आपने देखा होगा हमारा माइक्रो मीटर बगरा और वे टूल उपर की जाती है क्योंकि इससे क्या होता हैं। हमारे हाथ होते हैं उसकी ग्रीपिंग अच्छ हो जाती है उसमें ग्रीपिंग के लिए इसका प्रोग किया जाता है नरलेंगा तो आपनों इतना चीज समझ लिए होगी अब इसमें देखिए कैसे हम इसमें डैप्रोप कट क्या देते हैं तो यह सारा कुछ हमारा टूल के मदद से होगा इसमें आपको कुछ ज्यादा करना यह नहीं होता है क्रॉस लाइट का प्रोग किया जाता है ठीक है देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं हमने टूल को बांध दिया है अब उपा से देखिए इसको हमने टाइट किया यहाँ पर ठीक है अब हमारा जो जॉब है वो घूमे लगे औ और हलके हलके इसको टाइट करते रहते हैं और हमारी क्रिया है पूरी कम्प्लीट हो जाती है देखिए देखिए हमारी डाइमेंड नंडिंग जो है वो फॉर्म होने लगी है हमारा नेक्स्ट ऑपरेशन है ग्रूविंग ग्रूविंग का मतलब होता है जिसमें हम चोटे चोटे ग्रूब बनाते हैं अपने according ठीक है ग्रूब इंगे वैसे काफी type होते हैं पर हम इसमें समझेंगे ग्रूबिंग की जाती है तो देखे ग्रूबिंग क्या है एक तरह से इसमें हम क्या करते है जो डैफटाप कट होता है वो कर्सलाइट की मदद से देते हैं कि वह जो ह Applause की मदद से और जो फीर ए हमारी वह जो होती है हम देते पर कै deprived मार Schutz की मदद से थीक है तो अपना वीडियो स्टार्ड करते हैं अगए अगर आपको वीडियो पसंदा रहा हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगले वीडियो में और भी आपरेशन को आपको लेकर की परसुत होंगे जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें ग्रूविंग होना चालू हो गया है इस क्रिया को ही हम ग्रूविंग क्रिया कहते हैं झालू है झाल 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 झाल